हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी लोग? I hope ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो अभी मैं नहा के आई थी और नहा के मैंने नाइटी पहन ली थी, सिर धुलाई किया है और ये दो दिन की क्लिप है इसमें तो इसमें तो धूप निकल रही थी जिस दिन मैंने सिर धुलाई किया था। नहीं तो बीच में जो क्लिप आएगी तो उसमें तो इतनी ठंड हो गई थी, बारिश हो रखी थी तो बहुत ज़्यादा ठंड हो गई। और अभी मैं बाल कंघी कर लूँगी क्योंकि थोड़े से गीले हैं तो कंघी हो जाएगी, तेल नहीं लगाऊँगी और सूख जाएँगे तो फिर कंघी नहीं निकलती है, इसलिए मैं अभी कंघी कर लेती हूँ। और सच में सिर धो उस दिन और ठंडे पानी से तो इतना ऐसा हो जाता है सिर के मतलब है ही नहीं क्या। और गर्म पानी से धो तो डैंड्रफ हो जाती है मेरे, इसलिए नहीं धोती। जो भी चैनल पर न्यू आते हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लिया कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दिया कीजिए। तो अभी मैंने नाइटी पहनी थी क्योंकि सूट डालना था मुझे, शायद सूट डालूँगी तो इसलिए मैंने सोचा कि नाइटी पहन लेती हूँ। और तो लगा लेती हूँ थोड़ा सा बॉडी लोशन हाथ पैरों से। और पता है मैंने मुंह पे लगाना बंद कर दिया था, मुंह पे लगाने लगी थी बॉडी लोशन, पता नहीं क्यों मुझे सूट नहीं हो रहा क्या नहीं है, तो इसलिए मैंने नहीं लगाया। और ये देखिए ऐसे ही करके थोड़ा थोड़ा मतलब हाथ पे नहीं लिया है, जो हाथ पे था वही लगा लिया। फिर भी पता नहीं क्यों मेरे को लग रहा था कि मेरे को नहीं वो करना चाहिए, तो इसलिए मैं नहीं लगाया फिर। तो गर्दन वगैरह भी सच में हाथ पैर ऐसे हो जाते हैं फटे फटे से। वैसे तो मैं तेल लगाती हूँ सरसों का, नहाते में तेल लगा लेती हूँ सरसों का, पर आज नहीं लगाया था तो मैंने सोचा बॉडी लोशन लगा लेती हूँ। और संक्रांति आ रही है, आप लोग कैसे मनाएंगे मुझे जो सिस्टर लोग होंगी बताना, सभी का अलग अलग होता है मनाना और इसमें क्या है। तो बस मेरा भी तैयारी चल रही है संक्रांति की, सामान वगैरह लेके आ रही हूँ क्योंकि बाज़ार को बहुत कम खुल रहा है दिल्ली में, एक दिन एक दुकान छोड़ के एक खुल रही है, तो एक दिन थोड़ा सा ले आई हूँ जो दुकान खुली थी, बाकी मुझे नहीं मिला है। तो ये देखिए कितने बाल टूटे हैं मेरे, काफ़ी बाल टूटते हैं, पता नहीं मैंने शैम्पू वगैरह भी चेंज कर कर के देख लिए फिर भी तो बस। और ये देखिए मैं उस दिन बोल रही थी ना कि कैंटीन जाना था मुझे, तो कैंटीन से मैं सामान लेके आई थी। और इस दिन तो इतनी ठंड है बहुत ज़्यादा, तो एक गज्जक लेके आई हूँ मैं। और सारी गज्जक जितनी भी थी मतलब तिल की, मूंगफली की, जो भी कुछ थी कैंटीन में हमारे सब कुछ मिल गया, तो मैं उधर से ही ले आई। तो ये चक्की वाली है, मूंगफली वाली और तिल वाली है, ये देखिए तिल की भी है।
चार चार से पाँच पैकेट लाई हूँ मैं उसके तो ये देखिए। और मैंने सोचा है अब की बार संक्रांति पर ऐसा सामान जो भी लाऊँगी, ऐसा लेके आऊँगी। और ये तो <laughs> अपना ही चीज़ है तो ये लेके आऊँगी मैं मैं सोच रही हूँ दान करूँगी तो मैं गरीब लोग हो जो होते हैं, रोड पर दिल्ली में तो बहुत होते हैं, उनके लिए कुछ कंबल वगैरह सोच रही हूँ दान करने की, मैं आप लोगों को बता रही हूँ। तो ये देख लीजिए क्या क्या सामान लाई हूँ मैं तो बस वही निकाल निकाल कर रख रही हूँ, क्योंकि ना मैंने बहुत देख लिया, मैं हर बार कुछ ना कुछ ये नहीं है कि हर बार कुछ ना कुछ अपने मन से किसी न किसी को रिश्तेदारी में हो मतलब दान करना तो आप समझ ही सकते हो कि सास वगैरह या ननद वगैरह दिया जाता है। मैंने बहुत देख लिया, मैं नहीं, अब मैंने सोचा है कि इससे ठीक घर मैं दो वो ठीक है, सास वगैरह को देने से घर में ही रहता है। और कि ना किसी को कितना भी दे दो मतलब कुछ ना कुछ हम अपने हिसाब से हमें लग रहा है कि हम ये दान करेंगे तो हमें लग रहा है जितना हो सकेगा हम पर उतना ही करेंगे। ये तो नहीं बोलते भगवान जी के ये करो कि वो करो, फिर भी किसी ना किसी का ये मिलता है कि ये कमी रहेगी कि वो कमी रहेगी, इसमें ये भी होना चाहिए था, उसमें वो भी होना चाहिए था, मतलब ये चीज़ ठीक नहीं है कि वो ठीक नहीं है। तो मैंने सोचा है अब की बार किसी को ना दे के मैं हर बार यही काम शुरू करूँगी। जो गरीब लोग हैं उनको दे दो। पता है किसी को मतलब हम पंडित को किसी को ए, कुछ भी करवाते हैं और खाना खिलाते हैं उसको, मतलब कि वो जगह जगह जाके खाना खाते हैं, फिर भी सोचते हैं अच्छे अच्छे पकवान बनाएँ, ये बनाएँ वो बनाएँ। और किसी गरीब को हम एक रोटी भी दे आते हैं ना, थोड़ा सा भी बचाए या कुछ भी दे आते हैं तो वो उसी में इतना आशीर्वाद देता है कि बहुत ज़्यादा। तो मेरा सच में मानना यही है। और ये सामान कहीं पीछे हम, मैंने बोला था ना उसमें झगड़ा हो गया था, क्योंकि ये जाते ना तो इतना जो ज़रूरत का नहीं है उसे भी ले आते, और मैं जो गई थी तो मुझे जो ज़रूरत थी सामान की उतना ही लेके आई। तो आप देख सकते हो राशन भी मेरा भर रखा है, नीचे नमकीन बिस्कुट साबुन वगैरह सब कुछ है। तो जितना ज़रूरत थी मैं उतना ही लेके आई हूँ, तभी मैं इसको लगा रही हूँ। चाय की पत्ती वगैरह सब कुछ रखा है, मूँगफली वगैरह ऐसी चीज़ ख़त्म थी तो बस मैं वही ले आई। और आप लोग बताना मेरी राय कि ना क्या है क्या नहीं है, तो कैसी लगी आप लोगों को कि सच में गरीब को देना चाहिए या भूखे को, मतलब पेट भरे हुए को उसे दान करना चाहिए। मैं जो भी कुछ लेके आऊँगी, जो भी कुछ संक्रांति पर दान करूँगी उसको दान करके आऊँगी, तो वो चाहे सौ रुपये की चीज़ लेके आके मैं दान करूँ, वो ये नहीं बोलेगा कि आपने सौ रुपये की दी है ये नहीं देना चाहिए। अगर अपने को किसी को देते हैं ना वही सौ रुपये की चीज़, तो कि ये मेरे आए ही नहीं, या मतलब हमारे ऐसी चीज़ हम नहीं पहनते हैं या नहीं करते हैं, ये सौ रुपये की है, ऐसी तो मिलती है बाज़ार में, या ये वैसी है, वो सब कुछ सुनने को मिलता है। तो इसलिए मैंने सोचा है कि ना और मैं अपने मन से जिस किसी को भी देती हूँ, कोई भी चीज़ देती हूँ, ऐसी देती हूँ कि ना वो हर किसी के यूज़ में आए। जब मैं ही नहीं ऐसी चीज़ खाती हूँ, ना पहनती हूँ तो दूसरे को मैं नहीं देती हूँ। तो फिर भी मुझे मिलता है। अभी मैं ए, मतलब उद्यापन करके आई तो उसमें भी कुछ ना कुछ कमी मैंने अपने हिसाब से जितना भी हो सका मेरे से उतना अपने हिसाब से बहुत किया, फिर भी उसमें कुछ ना कुछ कमी मुझे सुनने को मिली कि ये और होता, ये नहीं किया। तो इसलिए मैंने सोचा कि ना सुनने से ठीक है कि हम दान भी कर रहे हैं, फिर भी हमें खटक जाता है पीछे करके कि ये नहीं है इसमें, वो नहीं है। इससे सोचा मैंने इनसे भी बोला कि हम जो गरीब लोग रहते हैं उनको सोच रही हूँ, तो बोलते हैं ठीक है जो चाहिए वो ले आना। तो मैं जाऊँगी किसी दिन, क्या लेके आऊँगी, क्या दान कर रही हूँ मैं, तो वो ज़रूर दिखाऊँगी आप लोगों को। वैसे मैं नहीं दिखाती हूँ दान की हुई चीज़, बोलते हैं। मेरी मम्मी हमेशा बोलती थी कि ना दान करो तो गुप्त करना चाहिए। और ये देखिए चीनी है इसमें, तो अभी मेरी चीनी डिब्बे में भर रखी है, ये एक्स्ट्रा चीनी दस के जी ले आई थी तो इसमें रख दी है। और एक आटे का पैकेट है। तो बस यही सब कुछ सामान था। बाकी मैं चलिए तो इसको अंदर रख लेती हूँ। और एक कोल्ड क्रीम लाई थी पॉन्ड्स की, मैंने सोचा मुँह से ये लगा के देखूँगी, बॉडी लोशन तो मुझे सूट नहीं हो रहा है। तो इसके पीछे मेरा <laughs> मतलब झगड़ा जो भी था हुआ था। और देख रहे हो कि शॉल भी ओढ़ रखी है, मैंने स्वेटर भी पहन रखा, काम करती हूँ फिर भी नहीं, मतलब वो थोड़ी सी मेरे को बहुत परेशानी हो रही थी इस।